मुंबई में फिल्म dharmaveer 2 का ट्रेलर लॉन्च किया गया है। ये फिल्म dharmaveer का सीक्वल है जिसका ट्रेलर लॉन्च करने के एक इवेंट आयोजित किया गया है। इस ट्रेलर लॉन्च में salmankhan ने शिरकत की। उनके अलावा इस इवेंट पर गोविंदा, जितेंद्र और बोमन ईरानी जैसे कलाकार भी नजर आए, लेकिन सलमान का स्वागत शानदार तरीके से किया गया। ट्रेलर लॉन्च इवेंट में सलमान के अलावा फिल्म प्रोड्यूसर और एक्टर जैकी भगनानी के अपनी वाइफ रकुलप्रीत सिंह के साथ नजर आई। इस इवेंट में salmankhan का भव्य स्वागत हुआ और वो मीडिया से रूबरू भी हुए। फिल्मी खबरों पर बारीकी से नजर रखने वाले मानव मंगलानी ने एक वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में salmankhan की दबंग एंट्री आप देख सकते हैं। इस वीडियो को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा, dharmaveer 2 के ट्रेलर लॉन्च में salmankhan की एंट्री बेहद स्टाइलिश रही। फिल्म प्रवीण तरडे की दिवंगत शिवसेना नेता आनंद गिरे की बायोपिक है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि salmankhan एक एक करते सभी से मुलाकात करते हैं, जिसमें महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, एक्टर अशोक सर्फ, बोमन ईरानी, जितेंद्र और गोविंदा जैसे दिग्गज शामिल हैं। इसके बाद सीएम ने salmankhan को शॉल पहनाकर उनका सम्मान किया। वहीं फूलों का गुलदस्ता भी दिया गया। ब्लैक टी शर्ट और ग्रे जीन्स में salmankhan बेहद हैंडसम लग रहे हैं। salmankhan की एंट्री काफी दबंग स्टाइल में हुई, जैसी उनकी वॉक है। कड़ी सुरक्षा के साथ सलमान इस इवेंट में शामिल हुए और फिर मंच पर उनका जिस तरह स्वागत हुआ वो देखने लायक है। जब से salmankhan के घर के बाहर कुछ लोगों ने फायरिंग की है, तब से मुंबई पुलिस के जरिए उनकी सुरक्षा को काफी हद तक बढ़ा दिया गया है। अगर वर्क फ्रंट की बात करें तो salmankhan की पिछली रिलीज फिल्म टाइगर 3 थी और अब उनकी आने वाली फिल्म सिकंदर है, जो अगले साल ईद पर रिलीज होगी।